एक समय की बात है एक राज्ज में एक राजा राज करता था उसके महल में बहुत कूबसूरत बगीचा था बगीचे की देखरेख की जिम्मेदारी एक माली के कंधों पर थी माली पूरा दिन बगीचे में रहता और पेड़ पौधों की अच्छे से देखभाल किया करता था राजा माली के काम से बहुत खुश था डौक बगीचे में एक अंगूर की एक बेल लगी हुई थी जिसमें धेर सारे अंगूर फले हुए थे एक दिन एक चिडिया बगीचे में आई उनसे अंगूर की बेल पर फले अंगूर चक्खे अंगूर स्वाद में मीठे थे उस दिन के बाद से वह रोज बाक में आने लगी चिडिया अंगूर की बेल पर बैठती और चुन-चुनकर सारे मीठे अंगूर खा लेती खटे और अध्पके अंगूर वह नीचे गिरा देती चिडिया की इस हरकत पर माली को बड़ा क्रोधाता वह उसे भगाने का प्रयास करता लेकिन सफल नहीं हो पाता डॉट बहुत प्रयासों के बाद भी अगले दिन वह बात में गया और अंगूर की घनी बेल की आड में छुपकर बैठ गया रोज की तरह चिडिया आई और अंगूर की बेल पर बैठ कर अंगूर खाने लगी अवसर पाकर राजा ने उसे पकड लिया चिडिया ने राजा की पकड से आजाद होने का बहुत प्रयास किया किन्तु सब व्यर्थ रहा अंत में वह राजा से याचना करने लगी कि वो उसे छोड़ दें राजा इसके लिए तयार नहीं हुआ तब चिडिया बोली राजन यदि तुम मुझे छोड़ दोगे तो मैं तुम्हे ज्यान की चार बाते बताऊंगी राजा चिडिया पर प्रोधित था किन्तु इसके बाद भी उसने यह बात मान ली और बोला ठीक है पहले तुम मुझे ज्यान की वो चार बाते बताओ उन्हें सुनने के बाद ही मैं तै करूंगा कि तुम्हें छोड़ना ठीक रहेगा या नहीं चिडिया बोली ठीक है राजन तो सुनो पहली बात कभी किसी हाथ आये शत्रु को जाने मत दो ठीक है और दूसरी बात राजा बोला दूसरी ये है कि कभी किसी असंभव बात पर यकीन मत करो चिडिया बोली तीसरी बात बीती बात पर पच्चतावा मत करो और चौथी बात राजन चौथी बात बड़ी गहरी है मैं तुम्हें वो बताना तो चाहती हूँ किन्तु तुमने मुझे इतनी जोर से जकड रखा है कि मेरा दम घुट रहा है तुम अपनी पकड थोड़ी धीली करो तो मैं तुम्हें चौथी बात बताऊं चिडिया बोली राजा ने चिडिया की बात मान ली और अपनी पकड धीली करदी पकड धीली होने पर चिडिया राजा एक हाथ छूट गई और उड़कर पेड की उँची डाल पर बैठ गई राजा उसे ठगासा देखता रह गया डॉट पेड की उंची डाल पर बैठी चिडिया बोली राजन चौथी बात ये की ज्यान की बात सुनने भर से कुछ नहीं होता उस पर अमल भी करना पड़ता है अभी कुछ देर पहले मैंने तुम्हें ज्यान की तीन बाते बताई जिन्हें सुनकर भी आपने उन्हें अनसुना कर दिया पहली बात मैंने आपसे ये कही थी कि हाथ में आये शत्रू को कभी मत छोड़ना लेकिन आपने अपने हाथ में आये शत्रु अर्थात मुझे छोड़ दिया दूसरी बात ये थी कि असंभव बात पर यकीम मत करें लेकिन जब मैंने कहा कि चौथी बात बड़ी गहरी है तो आप मेरी बातों में आ गए तीसरी बात मैंने आपको बताई थी कि बीती बात पर पच्चतावा न करें और देखिए मेरे आपके चंगुल से छूट जाने पर आप पच्चता रही हैं इतना कहकर चिडिया वहां से उड़ गई और राजा हाथ मलता रह गया सीख मात्र ज्यान अरजित करने से कोई ज्यानी नहीं बन जाता ज्यानी वो होता है जो अरजित ज्यान पर अमल करता है जीवन में जो बीत गया उस पर हमारा कोई नियंत्रन नहीं किन्तु वर्तमान हमारे हाथों में है आज का वर्तमान कल के भविश्य कल का निर्मान करेगा इसलिए वर्तमान में रहकर कर्म करें और अपना भविश्य बनाएं